बॉलिवुड के मिस्टर परफेक्शनिस्ट आमिर खान 56 साल की उम्र में पत्नी किरन राउ से तलाख लेने जा रहे हैं आमिर अपनी जिंदगी में दूसरी बार तलाख के मोहाने पर खड़े हैं साल 2003 में उनका पहली पत्नी इरीना दत्ता से डिवोर्स हुआ था आमिर खान और केरन राउ ने अपने तलाख की खबर को शेर करते हुए एक जॉइन्ट स्टेट्मेंट जारी किया है आमिर और केरन की तलाख की खबर फैंस के लिए बेहत शौकिंग हैं जिसकी वज़े से वो सुर्ख्यों मिछा गए है बीते साल आमर खान सुर्खियों में तव आये थे जब वो तुर्की की राश्रोपती की पतनी एमन एर्दगौन से मिले थे दरसल भारत और तुर्की के बीच रिश्टे ठीक नहीं है ऐसे में आमर का तुर्की की पहली महिला एमन अर्दगौन से मुलाकात करना कई लोगों को रास नहीं आया जिसकी वज़े से उनकी खूब आलो उचना की गई करीब पांच साल पहले आमर खान विवादों में तब आये जब उन्होंने एक समारों में कहा था कि देश में पिछले कुछ महीनों से इंटॉलरेंस का मौहौल बना हुआ है जिसकी वज़े से उनकी पतनी केरन काफी डरी हुई है और वो बच्चों को लेकर देश छोड़ना चाहती हैं ऐसे में आमिर का ये बयान विवादों में घिर गया था इसकी वज़े से उन्हें जनवरी 2017 में इंक्रेडिबल इंडिया के ब्रांड अम्बेसडर पद से भी हटा दिया गया था आमिर खान की फिल्म पीके उनकी अब तक ही सबसे विवादित फिल्म रही है ये फिल्म 2014 में रिलीज हुई थी इस फिल्म में पहले तो आमिर के न्यूड पोस्टर ने तहलका मचाया इसके बाद फिल्म में हिंदु धर्म का मजाक उड़ाने के चलते आमिर को काफी भला ब कर्चन की भूमिका बिल्कुल समझ में नहीं आई इस बयान के बाद आमिर और अमिताफ में अनवन भी हो गई थी आमिर खान ने अपने कुत्ते का नाम शाहरुक रखा था जिसने नए विवाद को जन्म दे दिया इसको लेकर काफी चर्चा हुई थी इस बात पर इतना विवाद हुआ कि आमिर को सोशल मीडिया पर सफाई भी देनी पड़ी थी आमिर खान की भाई फैजल खान ने उनके उपर पैसो के लेंदेन को लेकर मार पीच का आरोप लगाया था ये मामला भी काफी चाया रहा खुद समय पहले आमिर ने सोशल मीडिया पर अपनी बेटी इरा खान के साथ एक फोटो शेयर की थी फोटो में इरा पापा आमिर के उपर बैट कर मस्ती करती नजर आई थी बैंस को उनकी ये फोटो बिल्कुल पसंद नहीं आए इस फोटो पर उनकी ज्रम का रालोच ना की गई अगर आपको हमारे ये विडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें इसकी डेटिंग फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कॉंटुवर्सीज हर विडियो मिलेगा इच्वर्टीफोर पर तो फिर धमाकेदार इंटेटेंडमेंट के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे इच्वर्टीफोर